Hello everyone, welcome to Economics Preparation. आज Indian Economy की एक महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है जिसमें हम लोग काफी सारे मुद्दों पे बात करेंगे और ये मुद्दे रिलेटेड होंगे किससे? Agriculture Sector से। कृषि क्षेत्र से संबंधित बहुत सारे टॉपिक जिधर से आपके परीक्षाओं में सवाल बनते हैं, तो इस तरीके के सभी टॉपिक पे आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। आइए आप लोग जुड़िए सेशन में और एक बार कंफर्म करिएगा कि सब कुछ ठीक तरीके से चल रहा है ना, मेरी आवाज वगैरह में कोई दिक्कत तो नहीं है, एवरीथिंग is clear है ना? तो शुरू करें आज की क्लास को। इसके पहले अगर आप लोगों को कुछ कहना है तो आप कमेंट में बता सकते हैं, कुछ नहीं कहना है तो फिर हम लोग सेशन को कंटिन्यू करते हैं। Good evening, good evening everyone, ठीक है ना? तो चलो सब कुछ बढ़िया है, तो आज की क्लास को अब शुरू करते हैं। Indian Economy में आज जितनी बातें मैं आपसे करने वाला हूं, इधर से आपके परीक्षाओं में अक्सर सवाल पूछे जाते हैं, तो ध्यान से क्लास को पूरा देखना है, समझना है और जो भी चीज आपको जरूरी लगे उसकी आप नोट्स भी चाहें तो बना लें, अदरवाइज मैं तो नोट्स दे ही दूंगा, ठीक है ना? तो चलो फिर शुरू करते हैं। Indian Economy में मैंने बोला कि आज मैं आप सभी के साथ जो चर्चा करने वाला हूं वो चर्चा मैं करने वाला हूं किससे रिलेटेड? Agriculture से रिलेटेड। क्या हो गया इस पेन को? एक मिनट, एक मिनट, इस पेन की सेटिंग में कोई प्रॉब्लम है, अभी मैं उसको ठीक कर लूं, फिर जो है मैं आगे की चीजें करता हूं। पेन की सेटिंग क्या हो गया इसको, शॉर्टकट कीज डिफॉल्ट, ठीक, पेन सेटिंग डिफॉल्ट, वेट, अभी इधर पेन की सेटिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम मुझे फेस करनी पड़ रही है। हाँ, अब ये सॉल्व हो चुकी है, ठीक है ना? एक बार देख लेता हूं आप लोग का कोई कमेंट वगैरह तो नहीं आया है। चलो बहुत बढ़िया। ओके, सो Indian Economy में हम लोग एग्रीकल्चर से आज के क्लास को आगे बढ़ाएंगे और जैसा कि आप सभी को पता है कि कृषि जो है आज भी भारतीय अर्थव्यवस्था में आधार के रूप में देखी जाती है, ठीक है ना? और आपको ये भी पता होगा कि हमारे देश में आज भी 50% से भी अधिक लोग जो है वो कृषि कार्यों में संलग्न हैं, यानी उनको जो रोज़गार मिल रहा है वो कृषि क्षेत्र से या कृषि क्षेत्र से संबंधित जो अन्य क्षेत्र है उन सबसे मिला जुला के मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं बड़ा ही महत्वपूर्ण हो जा रहा है हमारे यहाँ कृषि क्षेत्र। इसके अलावा हमारे यहाँ की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, आप सभी को पता ही होगा कि अभी हाल ही में हम लोग विश्व में नंबर एक पे पहुँच चुके हैं। तो इतनी सारी पॉपुलेशन को खाने के लिए खाद्यान्न भी तो चाहिए होगा, है ना? और एक टाइम ऐसा हुआ करता था कि जब हमारे यहाँ खाद्यान्न भी ठीक तरीके से नहीं उपलब्ध हो पाते थे और हमको गेहूँ वगैरह का आयात करना पड़ता था। और अमेरिका से एक बार ऐसा भी हुआ कि हमने गेहूँ का आयात किया तो उन्होंने इतना घटिया किस्म का गेहूँ भेजा था जो कि उधर पशुओं को खिलाया जाता था। उसके बाद फिर हमारे नीति निर्माताओं का ध्यान इस ओर आ जाता, इस ओर आता है और उन्होंने ये डिसाइड किया कि हमको खाद्यान्न के रूप में आत्मनिर्भर बनना है। और उसके बाद फिर कहानी आगे की आप सभी जानते ही हैं, हमारे यहाँ हरित क्रांति आई और लगातार सरकार फिर अनेक योजनाओं के माध्यम से, नीतियों के माध्यम से कृषि कार्य को, किसानों को बीच-बीच में प्रोत्साहित करती रहती है ताकि हमारे यहाँ इस तरीके का कोई भी खाद्यान्न का संकट ना आने पाए, ठीक है ना, किसी भी प्रकार की ऐसी दिक्कत ना आने पाए। तो ओवरऑल आप समझ गए होंगे कि एग्रीकल्चर जो है हमारे यहाँ काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। एग्रीकल्चर में आपको पढ़ना क्या होता है, इधर आपको पढ़ना होता है कि अच्छा मेन जो चीज आपको देखो पढ़नी है वो यहीं से पढ़नी है कि हमारे यहाँ हमारे यहाँ हरित क्रांति की जो शुरुआत होती है, मेन चीज क्या कि हमारे यहाँ जो हरित क्रांति की शुरुआत होती है तो उधर से ही आपको मेन चीजें पढ़नी है, ठीक है ना। ओके, देखो पहली पंचवर्षीय योजना जब बनती है, पहली पंचवर्षीय योजना बनी और उस टाइम में यानी उस पंचवर्षीय योजना के टाइम में हमारे यहाँ का जो कृषि क्षेत्र था या कृषि की स्थिति थी वो काफी ही निराशाजनक हुआ करती थी, बहुत ही पिछड़ी अवस्था में आप कह सकते हो। उसके पीछे रीजन थे। रीजन आप सभी को पता है कि जब हमारा देश आजाद होता है, उसके आजाद होने से पहले तक आप सभी को पता है कि ब्रिटिशर्स ने यानी अंग्रेजों ने हमारे यहाँ के जो किसान हैं ना, उनके पूरे फसल पैटर्न को ही बदल के रख दिया था। उनसे वो जबरदस्ती नील की खेती करवाते, ऐसी ऐसी खेती करवाती जो उनके हिसाब से फायदेमंद थी, ठीक है। इसके अलावा और भी तमाम समस्याएँ थी। जो हमारे किसान थे वो ऋणों के जाल में उलझे हुए थे, जोतों का आकार नहीं व्यवस्थित हुआ करता था, जोतें बिखरी हुई होती थी, किसानों के पास पैसा नहीं होता था, बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती थी, ठीक है ना। लेकिन इसके बावजूद भी उस समय हमारे देश में लगभग जितनी पॉपुलेशन थी उसका लगभग सत्तर प्रतिशत लोग जो है किधर लगे हुए थे, कृषि कार्यों में लगे हुए थे।
लेकिन सोचिएगा आप कि 70 प्रतिशत लोग कृषि कार्य में लगे हैं, उसके बावजूद हमारा देश जो है वो खाद्यान्नों के उत्पादन में स्वावलंबी नहीं था, मतलब कि वो इतना उत्पादन नहीं कर पाता था जितनी की आवश्यकता थी देश के निवासियों का पेट भरने के लिए। तो यहाँ पे खाद्यान्नों का आयात करना पड़ता था, यहाँ पे खाद्यान्नों का आयात करना पड़ता था ऐसी स्थिति में। फिर आगे देखिएगा कितना कैसे सुधार होता है और वर्तमान की क्या स्थिति है। तो काफी लंबी जर्नी रही है कृषि क्षेत्र की, ठीक है ना। तो जब देखो हमारा देश स्वतंत्र होता है, उसके बाद फिर क्या योजना आयोग स्थापित हुआ, फिर पंचवर्षीय योजना बनी। तो यहाँ पे योजना आयोग ने चार मुख्य उद्देश्य रखे कि कैसे जो है कृषि उत्पादन, यानी जो चार मुख्य उद्देश्य रखे वो इसलिए रखे कि कैसे हमारा देश जो है वो कृषि क्षेत्र में, कृषि क्षेत्र में एक तो क्या बेहतर करेगा, एक तो क्या मैंने बोला बेहतर करेगा, दूसरी चीज क्या कि जो खाद्यान्नों के संदर्भ में आत्मनिर्भरता की प्राप्ति है तो कैसे ये आत्मनिर्भरता को प्राप्त करेगा। इसके लिए योजना आयोग ने उस टाइम पे चार उद्देश्य बनाए। पहला उद्देश्य जो योजना आयोग ने बनाया वो ये बनाया कि कृषि उत्पादन में क्या करना है, कृषि उत्पादन में वृद्धि का लक्ष्य रखा गया, ठीक है ना। कृषि उत्पादन में क्या वृद्धि का लक्ष्य रखा गया और इसमें क्या-क्या बातें डिसाइड की गई। इसमें ये टारगेट किया गया कि जो कृषि अधीन क्षेत्र है जिसमें कि कृषि कार्य किया जाएगा उसमें लगातार वृद्धि करते रहना है, ठीक है ना। यानी बहुत सारी ऐसी भूमि जिसपे खेती का कार्य न हो रहा हो उसको हम इस टाइप का बना दें कि उधर खेती का कार्य शुरू हो जाए। दूसरा क्या उन्होंने इसके अंतर्गत शामिल किया टारगेट कि जो प्रति हेक्टेयर उत्पादकता है, प्रति हेक्टेयर उत्पादकता को बढ़ाने पे जोर दिया। कैसे बढ़ेंगे? अच्छे क्वालिटी के इनपुट लेके आएंगे, ठीक है, सिंचाई की व्यवस्था करेंगे, हाइब्रिड यानी कि उच्च किस्म के बीज होंगे, उर्वरकों का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। तीसरी बात क्या कि जब ये सब करेंगे तो कृषि उत्पादन बढ़ेगा, ठीक है ना, कृषि उत्पादन बढ़ेगा। तो इस माध्यम से चलो कृषि करंट कृषि से रिलेटेड क्लास करा दूंगा, बिल्कुल करा दूंगा। एक बार ये ट्रेडिशनल पार्ट पढ़िए, अभी आप देखेंगे इसमें काफी लेटेस्ट चीजें भी मैंने शामिल किया हुआ है। तो मैंने यहाँ पे आपको क्या बोला कि पहला काम क्या, कृषि कृषि उत्पादन में वृद्धि जो करेंगे उसमें तीन बातें इन्होंने टारगेट में लिया कि कृषि अधीन क्षेत्र जो है उसमें वृद्धि करना है, प्रति हेक्टेयर उत्पादकता को बढ़ाने के लिए कृषि इनपुट, एग्रीकल्चर इनपुट जैसे कि अच्छे क्वालिटी के सीड्स होने चाहिए, सिंचाई की बढ़िया व्यवस्था होनी चाहिए, उर्वरकों का बढ़िया प्रबंध होना चाहिए। ये सब करेंगे तो कृषि उत्पादन में वृद्धि होगी। ये पहला टारगेट था, ठीक है। दूसरा टारगेट क्या रखा गया? दूसरा टारगेट रखा गया रोजगार के अवसर बढ़ाना और कृषि उत्पादन में वृद्धि के साथ कृषि क्षेत्र को रोजगार के अतिरिक्त अवसर कायम करने होंगे और इस प्रकार हमारे गांव में गरीब वर्गों की आय बढ़ेगी या बढ़ानी होगी। तो योजना आयोग ने यहाँ पे जो दूसरा टारगेट लिया वो ये लिया कि रोजगार के अवसर को बढ़ाना है। कैसे बढ़ाएंगे? एक तो टारगेट क्या कि कृषि उत्पादन में वृद्धि करना, वो तो आपने देख लिया। अब कृषि क्षेत्र को रोजगार के अतिरिक्त अवसर लेके आने होंगे, कायम करने होंगे। कुल मिला के कृषि क्षेत्र में कैसे और रोजगार के अवसर आ सकें, इस पे कौन ध्यान दिया? इस पे ध्यान देने का कार्य किया किसने? योजना आयोग ने, जो चार मुख्य उद्देश्य लेकर के उन्होंने शुरुआत किया। अगला उद्देश्य क्या? अगला उद्देश्य लिया कि भूमि पे जनसंख्या के दबाव को कम करना है, ठीक है ना, क्योंकि जनसंख्या का ज्यादातर भाग देखो भूमि पे ही निर्भर है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कृषि क्षेत्र के आयोजन का एक और बुनियादी लक्ष्य जो है वो कृषि पे काम करने वाले व्यक्तियों की संख्या को कम करना है। और इनको किधर शिफ्ट करेंगे? सिंपल सा वर्ड समझिए, जो कृषि क्षेत्र में लोग लगे हुए हैं इनको किधर शिफ्ट करना है? इनको एक तो द्वितीयक क्षेत्र यानी औद्योगिक क्षेत्र में शिफ्ट करना है और तृतीयक क्षेत्र यानी कि सेवा क्षेत्र की ओर शिफ्ट करना है। ये तीसरा लक्ष्य हो गया जो योजना आयोग ने बनाया, उस टाइम की ये बात है, ठीक है। चौथे लक्ष्य की बात करेंगे। चौथा लक्ष्य इधर क्या था कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में आय की असमानताएं थी उनको कम करना है, ठीक है ना। तो चौथा लक्ष्य योजना आयोग ने बनाया उस टाइम कि कैसे ग्रामीण क्षेत्र में आय की असमानताओं को कम किया जाए, ठीक है। इसके लिए उस टाइम तमाम तरीके अपनाए गए, जैसे कि जिनके पास ज्यादा भूमि थी, अतिरिक्त भूमि थी, उनसे लेकर के, ठीक है, छोटे और सीमांत किसानों में इस प्रकार वितरित करना कि इससे ग्रामीण क्षेत्र में कुछ हद तक समानता और न्याय कायम हो सके। आपने सुना होगा, हो सकता है जो आप में से ऐसे लोग जो ग्रामीण क्षेत्र से संबंध रखते हो, आपने सुना होगा किसी की जमीन सरकार ने ले लिया और गरीबों को उसको थोड़ा थोड़ा करके बांट दिया। तो ये सब वही तरीके थे कि कैसे जो है ग्रामीण क्षेत्र में आय की असमानताओं को कम करना।
ये चार मुख्य उद्देश्य बनाए योजना आयोग ने। और फिर पंचवर्षीय योजनाओं में अक्सर इस बात पे ध्यान दिया गया कि कैसे कृषि उत्पादन में वृद्धि की जाए, कैसे रोजगार में वृद्धि की जाए, ठीक है। तो ऐसे में पंचवर्षीय योजनाओं में विभिन्न कार्यक्रम भी चलाए गए, पहले चलाए गए, जैसे सामुदायिक विकास कार्यक्रम चलाया गया, कृषि विस्तार की जो सेवाएं हैं उसको देश भर में फैलाया गया, सिंचाई सुविधाओं, उर्वरकों, कीटनाशकों, कृषि यंत्रीकरण, इन सब का विस्तार किया गया। इसके साथ साथ परिवहन, पावर, यानी जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, इस पे भी सरकार ने बराबर से ध्यान दिया ताकि कृषि क्षेत्र की समस्याएं जो है वो दूर हो सके। ये शुरुआत में टारगेट किया गया। आगे जब बात ऐसे नहीं बन रही थी, अभी तो ठीक है, लेकिन आगे सरकार ने देखा कि अभी ऐसे प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो पा रही है, हम कितना ही सपोर्ट कर दें लेकिन लोगों की समस्याएं नहीं खत्म हो पा रही हैं। तो यहाँ पे फिर क्या हुआ कि हमारे देश में फिर कृषि खाद्यान्नों में, या सिंपल सा आप कह सकते हो खाद्यान्नों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए एक क्रांति हुई, जिसे हरित क्रांति के नाम से जाना जाता है। हरित क्रांति यानी कि ग्रीन रिवॉल्यूशन के नाम से जाना जाता है। तो हरित क्रांति के माध्यम से सरकार ने बहुत सारे ऐसे कार्य किए जिससे हमारा देश खाद्यान्नों में न केवल आत्मनिर्भर हुआ, बल्कि अगर वर्तमान समय में देखेंगे तो हम लोग जो है काफी मात्रा में निर्यात भी करने में सक्षम हैं। हमारे बफर स्टॉक इतने ज्यादा हैं कि हमारे देश में अगर सूखा पड़ जाए साल दो साल, तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी। हमारे यहाँ बफर स्टॉक इतने हैं कि अभी आपने देखा है पिछले दो तीन साल से मुफ्त में लोगों को अनाज वितरित किया जा रहा है। तो ये सब कहाँ से आया? ये सब उस प्रयास से आया जो हरित क्रांति के माध्यम से किए गए और हमारा देश खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर हो सका। ठीक है, अब बात करते हैं हरित क्रांति यानी कि ग्रीन रिवॉल्यूशन की। 1960 के दशक में नॉर्मन बोरलाग के द्वारा ये शुरू किया गया एक प्रयास था। हालांकि ये नॉर्मन बोरलाग जो हैं ये फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन जाने जाते हैं इस नाम से, लेकिन वैश्विक स्तर पे, ठीक है ना, वैश्विक स्तर पे। ग्रीन रिवॉल्यूशन में हुआ क्या, इसमें बहुत सारे प्रयोग किए गए, जैसे कि high yielding varieties, high yielding varieties. अच्छा, इसीलिए इसी के लिए नॉर्मन बोरलाग को क्या शांति का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। लेकिन अगर भारत में बात करेंगे कि भारत में हरित क्रांति कौन लेके आया, तो ये किया गया एम एस स्वामीनाथन के द्वारा, ठीक है ना। और हरित क्रांति के फलस्वरूप क्या देखा गया कि हमारे देश में जो खाद्यान्नों, जितने भी देखो खाद्यान्न, हरित क्रांति में, हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप सबसे ज्यादा जो, सबसे ज्यादा खाद्यान्न में उत्पादनों में वृद्धि हुई वो गेहूँ में हुई, उसके बाद चावल में हुई, ठीक है ना, उसके बाद चावल में हुई, ठीक। अब ये कब शुरू होता है, तो हमारे यहाँ जो हरित क्रांति शुरू हुई वो उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में शुरू हुई और सतहत्तर अठहत्तर की अवधि तक जो है हरित क्रांति के माध्यम से भारत जो है, भारत खाद्यान्नों की कमी वाले देश की श्रेणी से निकल करके विश्व के अग्रणी कृषि देशों की श्रेणी में शामिल हो जाता है। तो 10 वर्षों में ऐसे प्रयास किए गए, ठीक है ना, ऐसे प्रयास किए गए कि भारत में जो है खाद्यान्नों के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता देखने को मिली। ओके, इतनी बात क्लियर है, आगे बढ़ेंगे। इसका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य देखो सिंपल सिंपल से थे। क्या क्या उद्देश्य था? एक तो उद्देश्य यह था कि भारत में जो भूखमरी की समस्या है ना, उसको कैसे दूर किया जाए, ये शॉर्ट टर्म के लिए, ओके। और लॉन्ग रन के लिए या लॉन्ग टर्म के लिए क्या था कि ग्रामीण विकास, औद्योगिक विकास पे आधारित समग्र कृषि का आधुनिकीकरण, तमाम चीजें देखो थी। तो उद्देश्य तो नॉर्मल थे, आप इसको साइड कर सकते हो। मूल तत्व कौन कौन से हरित क्रांति के, ठीक है ना। तो देखो उन्नीस सौ सैंतालीस से ही कृषि योग्य भूमि के क्षेत्रफल को विस्तारित किया जा रहा था। ये मैंने आपको बताया कि स्वतंत्रता के बाद से ही सरकार ने इस पे ध्यान देना शुरू कर दिया था, लेकिन खाद्यान्नों की बढ़ती मांग को पूरा करने में ये कदम पर्याप्त नहीं थे। फिर क्या होता है, ठीक है ना, हरित क्रांति के जो मूल तत्व हैं उसमें क्या-क्या उसको देख रहे हैं। तो कृषि योग्य भूमि का विस्तार तो पहले से ही किया जा रहा था, लेकिन जब हरित क्रांति ग्रीन रिवॉल्यूशन हुई तो इसमें ये और बेहतर तरीके से होता है। तो कृषि क्षेत्र का विस्तार हुआ। दोहरी फसल प्रणाली, ठीक है, ये एक प्रमुख विशेषता थी ग्रीन रिवॉल्यूशन की। अच्छा, ग्रीन रिवॉल्यूशन से पहले बहुत सारे एरिया में ऐसे होता ना कि एक वर्ष में वहाँ पे क्या एक ही फसल का उत्पादन किया जाता था या एक ही फसल की खेती होती थी। लेकिन जब ग्रीन रिवॉल्यूशन आता है तो इसके तहत वर्ष में एक के बजाय दो फसलें प्राप्त करने का निर्णय लिया गया, ठीक है ना, दो फसलें। उन्नत आनुवंशिकी बीजों का उपयोग, बढ़िया क्वालिटी के जो बीज हैं उनका उपयोग कहाँ पे शुरू हुआ, ग्रीन रिवॉल्यूशन में, ठीक है ना। और बढ़िया बीज रहेंगे तो फसल भी अच्छी होगी। अब कौन-कौन सी महत्वपूर्ण फसलें शामिल हुई, तो मुख्य फसलों में देखो सबसे नंबर एक पे गेहूँ, देन चावल, फिर ज्वार, बाजरा और मक्का। जो गैर खाद्यान्न फ़सलें थी उनको हरित क्रांति की इस रणनीति से बाहर रखा गया था और गेहूँ कई वर्षों तक हरित क्रांति का मुख्य आधार बनी रही। तो अगर आपसे सवाल पूछे कि सबसे ज़्यादा जो है, सबसे ज़्यादा ग्रीन रिवॉल्यूशन किधर किस फ़सल को लेकर के सक्सेस रही, तो वो सक्सेस रही गेहूँ को लेकर के, ठीक है ना। तो इतनी बातें मोटा मोटा आपको हरित क्रांति में देखनी। अब इसके सकारात्मक प्रभाव क्या हुए? एक तो देखो फ़सल उत्पादन में वृद्धि देखने को मिली, ठीक है ना, फ़सल उत्पादन में वृद्धि, खाद्यान्न के आयात में काफ़ी कमी देखने को मिली, किसानों को लाभ मिलना शुरू हुआ, ठीक है ना, किसानों को लाभ मिलना शुरू हुआ, ये सब इसके लाभ थे। औद्योगिक विकास भी हुआ, बहुत सारे उद्योग जो इस पे आधारित थे उनका विकास होना शुरू हुआ। कैसे? जैसे कि जब हरित क्रांति के माध्यम से कृषि में यंत्रीकरण को बढ़ावा दिया गया तो इससे क्या हुआ, जैसे जो कृषि उपयोगी यंत्रीकरण जैसे ट्रैक्टर हो गया, हार्वेस्टर हो गए, thresher, diesel engine, electric motor, pump set, इन सब की डिमांड बढ़ने लगी। इन सब की डिमांड बढ़ी तो इसके लिए औद्योगिक विकास हुए, ये सब यंत्र बनाए जाने शुरू हुए, तो कहीं ना कहीं औद्योगिक विकास भी हुआ। इसके अलावा जैसे कि हरित क्रांति में आप क्या जानते हैं कि रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग हुआ, कीटनाशकों का, इन सब में भी क्या डिमांड जनरेट हुई तो इनका भी प्रोडक्शन बढ़ा, तो कहीं ना कहीं ये भी इंडस्ट्री बनी। ग्रामीण रोज़गार, बहुफसली कार्यक्रम और उर्वरकों के उपयोग के कारण श्रम बल की मांग में वृद्धि हुई। देखो जब एक साल में एक बार खेती की जाएगी तो कम डिमांड रहेगी लेबर की, जब दो बार की जाएगी तो ज़्यादा रहेगी डिमांड। तो ये सब फ़ायदे थे हरित क्रांति के। ये ग्रीन रिवॉल्यूशन हो गया, ठीक है ना, ग्रीन रिवॉल्यूशन तक हो गया। इसका पीडीएफ हरित कृषि क्या है सब बताऊँगा, परेशान नहीं होना, ठीक है ना। और पीडीएफ के पीछे आप लोग बहुत जल्दी परेशान होने लगते हैं, मुझे समझ में नहीं आती है ये बात। दे दूँगा पीडीएफ, क्यों परेशान हैं? ओके वेट। हरित क्रांति आपने देख लिया। हरित क्रांति के साथ साथ अभी देखो बहुत सारी ऐसी चीजें भी आपको देखनी है Agriculture Sector में जो कि और भी इंपॉर्टेंट है। ग्रीन रिवॉल्यूशन से तो मोटा मोटा जो भी चीजें थी मैंने आप सभी को बताया। अब हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं कृषि कीमत नीति के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? कृषि कीमत नीति के बारे में। कृषि कीमत नीति के बारे में बात करें उससे पहले हम लोग थोड़ा सा देखेंगे कि क्या स्थिति रही है शुरू से। तो देखो हमारा देश स्वतंत्र होता है और उसके बाद की कहानी को हम लोग देखना इधर शुरू करते हैं, ठीक है ना। उसके पहले जो भी कहानी चली चली। खाद्य विभाग, खाद्य विभाग का पुनर्गठन होता है 19 अगस्त 1947 को खाद्य मंत्रालय के रूप में।
ठीक है ना। और उसके बाद ये चीजें चलती रही। फाइनली जो है, फाइनली आपको क्या आगे इसमें क्या देखना है, हाँ 1965 में, ये चीज ध्यान से रखिएगा, 1965 में देश में खाद्यान्नों, विशेष रूप से गेहूँ की भारी कमी को देखते हुए खाद्य निगम अधिनियम 1964 के अंतर्गत विभाग में भारतीय खाद्य निगम यानी एफसीआई की स्थापना की गई। तो एक क्वेश्चन आपका इधर से ये बनता है कि एफसीआई यानी भारतीय खाद्य निगम की स्थापना कब की गई? 1965 में की गई। उसके बाद देखो कुछ विलय वगैरह किए गए, इसको आप छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब डायरेक्ट हम लोग पहुँचते हैं कृषि कीमत नीति पे। कृषि कीमत नीति पे इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें आपको पढ़ने को मिलेंगी जो आपकी परीक्षा में आप खुद ही देखेंगे कि पीडीएफ मैं अक्सर दे देता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कभी कभार लेट हो जाता है, लेकिन अब मैंने आ, क्या है कि मैं दे देता हूं पीडीएफ। ओके, हाँ चलो, तो अब हम लोग देखो कहाँ पे थे, कृषि कीमत नीति की बात कर रहे थे। कृषि कीमत नीति, देखो जो कृषि वस्तुएँ हैं, कृषिगत वस्तुएँ हैं, आप कृषिगत फसलें भी बोल सकते हो, जैसे गेहूँ हो गए, चावल में देखो चावल बोलो या धान बोलो, दोनों चीजें, तो इनकी कीमतों में अगर उतार चढ़ाव होता रहता है तो काफी नुकसान झेलना पड़ जाता है। उदाहरण के लिए मान लो कि अगर कृषि पदार्थ जो हैं, जैसे कि मान लो आपने गेहूँ ही ले लिया, सपोज that आपने गेहूँ ले लिया, ठीक है ना। अब गेहूँ की कीमत में अगर अधिक कमी हो गई तो क्या होगा, जो गेहूँ का उत्पादन कर रहा है कृषक, जो छह महीने मेहनत कर रहा है, ठीक है, इतनी समस्याओं को झेलते हुए उत्पादन कर रहा है, अगर कीमत में गेहूँ की कमी हो जाती है तो उत्पादनकर्ता को यानी कि कृषक को क्या होता है, सीधे सीधे आप बोलो कृषक, कृषक को क्या होता है, भारी नुकसान सहना पड़ता है, यानी हानि सहन करना पड़ता है। तो एक तरफ एक तरफ उनका क्या होगा, जब वो हानि सहन करेंगे, हानि सहन करेंगे तो उनकी कृषक की फिर क्या होगी, जो इनकम है वो कम होगी, आय उनकी कम हो जाएगी। अब जब उनकी आय कम हो जाएगी तो ऐसा भी हो सकता है कि अगले वर्ष जो है वो खेती करने से थोड़ा दूर हटें, क्योंकि उनको नुकसान हो रहा उनको। और एक चीज समझिएगा, हमारे देश में जो किसान है ना, किसानों की स्थिति बहुत अच्छी नहीं रहती है, क्योंकि खेती किसानी इतना आसान काम नहीं है। आजकल तो लागत इतनी ज्यादा बढ़ गई है ना कि जो खेती करते हैं उनसे पूछिए। एक टाइम हुआ करता था, एक टाइम हुआ करता था जबकि कम उर्वरक और कम कीटनाशकों के प्रयोग में ही अच्छी फसल पैदावार हो जाती थी, लेकिन आज का वो टाइम है कि भारी मात्रा में उर्वरकों का प्रयोग करना पड़ता है, भारी मात्रा में कीटनाशकों का भी प्रयोग करना पड़ता है, तब जाकर के फसल तैयार होती है।
ठीक है। तो ऐसे किसान जो कि देखो, अब किसान का भी उद्देश्य क्या होता है कि उनकी आमदनी बढ़े। आमदनी कैसे बढ़ेगी? जब उनका उत्पादन जो है, उत्पादन उनका जब अच्छा खासा हो जाएगा तो उनकी आमदनी बढ़ेगी। तो एक तो देखो कृषि, अच्छा आजकल कृषि में एक नया कॉन्सेप्ट आया है, ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग समझ रहे हैं ना, जहां पे उर्वरक का प्रयोग ही ना किया जाए, ठीक है ना, जहां पे उर्वरक का प्रयोग ही ना किया जाए वो ऑर्गेनिक फार्मिंग हो गई। किसी को ये पता है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक फार्मिंग करने वाला स्टेट या राज्य कौन सा है? बता दो जिसको पता हो। पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक फार्मिंग करने वाला राज्य कौन सा है जिसको पता हो बता दो। एनीवन? सिक्किम, बहुत बढ़िया। सिक्किम एक ऐसा राज्य है जो पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहा है, ठीक है ना। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग में क्या, ऑर्गेनिक फार्मिंग में देखो कीटनाशक का प्रयोग नहीं करेंगे, उर्वरक का प्रयोग नहीं करेंगे, इसका सीधा सा फर्क क्या देखने को मिलेगा कि पैदावार कम रहेगी। लेकिन दूसरी तरफ फायदा क्या होता है कि ऐसे उपज का मूल्य ज्यादा होता है, मार्केट में वो चीजें कॉस्टली बिकती हैं, ठीक है ना, मार्केट में वो चीजें महंगी बिकती हैं। लेकिन नॉर्मल जो किसान खेती करता है वो तो ये चाहेगा ना अधिक से अधिक उत्पादन हो, फिर उसको वो बेचे और उसको पैसा मिले। खैर ये तो साइड की कहानी हो गई, अभी कृषि कीमत नीति पे हम लोग बात कर रहे हैं। तो कृषि कीमत नीति में यह हुआ ना कि अब जब ऐसी स्थिति थी कि कृषक हो सकता है कि उत्पादन ही ना करे, तो सरकार का इस पे ध्यान गया और फिर सरकार ने यह महसूस किया कि कुछ तो ऐसा कार्य करना पड़ेगा जिससे हमारे जो कृषक भाई हैं, जिससे हमारे कृषक लोग जो हैं वो खेती करने से दूर ना भागें, ठीक है ना। तो सरकार ने यहाँ पे क्या किया, एक नीति बनाने का फैसला किया, एक नीति बनाने का फैसला किया और बीच शुरुआत से ही ये चीजें चलती रही, जिसके माध्यम से वो जो कृषिगत वस्तुएं उत्पादित हो रही हैं, जो फसल आ रही हैं, उनको मूल्य कैसे मिले, ठीक है ना। तो शुरुआत में जो कृषि कीमत नीतियां बन रही थी उनमें काफी कमियां थी, जो थोड़े बहुत प्रयास किए जा रहे हैं तो उसमें काफी कमियां चल रही थी, ठीक है ना। फिर आगे क्या होता है, अब देखो कुछ कमेटियां बनी, जैसे कि एक देखो खाद्यान्न कीमत नीति कमेटी 1947 में बनी और इसकी सलाहों को मान करके कुछ प्रतिबंध कम किए गए, ठीक है ना। लेकिन फिर क्या हुआ, 1948 में खाद्यान्न का संकट हुआ, फिर कीमतों में काफी वृद्धि हुई। कुल मिला के होता यह था ना कि अगर मान लो कि कोई भी प्रॉपर पॉलिसी नहीं थी तो अगर थोड़ा बहुत उत्पादन में 19-20 हुआ या कोई समस्या आई तो कृषि के जो मूल्य थे खाद्यान्नों के उनमें काफी उतार चढ़ाव होने लगता था।
तो इसलिए बहुत ज़रूरी हो गया था कि कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा, कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा। ये कहानी फ़िलहाल देखो आगे चलती रहती है, चलती रहती है। और फिर सरकार ने यहाँ पे क्या किया, सरकार द्वारा न्यूनतम समर्थन कीमत और वसूली कीमत को निश्चित करना, ठीक है ना। तो खाद्यान्न कीमत कमेटी 1964 ने कृषि कीमत कमीशन स्थापित करने की सलाह दिया। कृषि कीमत कमीशन, कृषि कीमत कमीशन 1965 में यह कमीशन बना दिया जाता है। और फिर क्या होता है, 1985 में 1985 में इसका नाम बदला गया और इसका नाम हो गया कृषि लागत तथा कीमतों के लिए आयोग, ठीक है ना। और इसकी स्थापना होते ही इस आयोग ने न्यूनतम सहायक कीमत, वसूली कीमत, इश्यू कीमत, ये सभी कीमतों को निश्चित करना शुरू किया। और ये प्रयास किया कि कीमतों में जो भी कीमतें निर्धारित की जा रही हैं उनसे, यानी कि जो भी न्यूनतम कीमत बनाई गई उससे कम ना होने पाए कीमत। तो सरकार ने क्या किया कि सरकार ने जो न्यूनतम कीमत घोषित किया, उस न्यूनतम कीमत, घोषित न्यूनतम कीमत पे बड़े पैमाने पे खाद्यान्नों की खरीद को आरंभ कर दिया। आज भी आप देखते होंगे कि एमएसपी जारी किया जाता है, ठीक है ना, और उस एमएसपी के माध्यम से, उस न्यूनतम समर्थन मूल्य के माध्यम से सरकार जो है खूब मात्रा में क्या करती है, खाद्यान्नों की खरीदारी करती है, ठीक है ना। ये हो गया। उसके बाद जो एक है ना प्रोक्योरमेंट कीमत, इसको क्या न्यूनतम सहायक कीमत से ऊपर रखा गया और सरकार द्वारा इसका प्रयोग खाद्यान्नों के लिए किया गया। और इसका फिर क्या होता था, इसका सार्वजनिक वितरण के लिए इसको खरीद करके भंडार करने में इसका उपयोग किया जाता है। इशू कीमत क्या है, जिस पर सरकार राशन डिपो व दुकानों के तहत खाद्यान्नों की पूर्ति करती है। तो तीन कीमतें ये थी। तो सबसे जो महत्वपूर्ण है वो है न्यूनतम समर्थन मूल्य, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, एमएसपी, ठीक है ना। एमएसपी का उद्देश्य क्या है कि जो कृषि मूल्य है, यानी कि जो कृषि उत्पादक उत्पादन है, उनके जो मूल्य हैं उसमें से अगर कोई तेज गिरावट हो रही है किन्हीं वजह से, कोई समस्या से, तो सरकार जो है एक सुरक्षा प्रदान कर रही है किन को, कृषि उत्पादकों को। सरकार यहाँ पे क्या कर रही है, कृषि उत्पादकों को एक सुरक्षा प्रदान करेगी, किसके माध्यम से, एमएसपी के माध्यम से, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य के माध्यम से, ठीक है ना। और यहाँ पे देखो सीएसीपी, सीएसीपी। सीएसीपी सिफारिश करता है तो सीएसीपी की सिफारिशों के आधार पे कुछ फ़सलों के लिए, कुछ फ़सलों के लिए बुआई के मौसम की शुरुआत में ही भारत सरकार के द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा कर दी जाती है। और उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि कृषक जो हैं उनको अपने कृषि उत्पादकों के मूल्य के लिए एक तरीके का क्या सुरक्षा मिले, उनको ये ना डर रहे कि अगर कोई अनिश्चितता आती है हमारे देश में तो हमारे जो कृषि उत्पाद हैं उनके मूल्य कहीं ऐसा ना हो कि आवश्यकता से अधिक कम हो जाए। इसलिए एमएसपी जो है वो घोषित किया जाता है और फ़सल की बुआई से पहले ही ये घोषित कर दिया जाता है। ठीक है ना? कैसे निर्धारित होगा? यहाँ पे कृषि लागत और मूल्य आयोग, देखो विभिन्न वस्तुओं की मूल्य नीति की सिफारिश करते समय कृषि लागत और मूल्य आयोग 2009 में निर्धारित की गई विभिन्न शर्तों को ध्यान में रखता है। और फिर देखो कौन कौन क्या क्या ध्यान में रखेगा, मांग और आपूर्ति को, उत्पादन की लागत को, घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों बाजारों में मूल्य प्रवृत्तियाँ क्या हैं, अंतर फ़सल मूल्य, बहुत सारी चीज़ों को देखो ध्यान में रख करके फिर ये जारी किए जाते हैं एमएसपी। इतनी सारी बातें। उद्देश्य क्या है आपने देख ही लिया, उद्देश्य क्या है, मेन उद्देश्य यही है कि कृषकों को उनके उत्पाद के लिए एक न्यूनतम मूल्य की सुरक्षा प्रदान की जाए। न्यूनतम समर्थन मूल्य पे स्वामीनाथन समिति की अनुशंसा या सुझाव। राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन किया गया था 18 नवंबर 2004 को, ठीक है, और किसकी अध्यक्षता में? प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन की अध्यक्षता में। इस समिति ने क्या किया था? इस समिति ने भूमि सुधार, सिंचाई, साख, बीमा, खाद्य सुरक्षा, रोज़गार, कृषि उत्पादकता, कृषक प्रतिस्पर्धा, इन सबसे से रिलेटेड तमाम सुझाव दिए। और एमएसपी यानी कि जो न्यूनतम समर्थन मूल्य जो निर्धारित किया जाएगा वो किस आधार पे निर्धारित किया जाएगा, तो इन्होंने तमाम बातें बताई थी। उसमें एक बात थी कि न्यूनतम उत्पादन मूल्य जो है वो उत्पादन लागत की C2 जो अवधारणा है उससे 50% अधिक होना चाहिए। अब कृषि में उत्पादन लागत के लिए देखो A2 क्या है, A2 plus FL क्या है, C2 क्या है, ये सारी चीजें अलग-अलग लिखी हैं और इससे बहुत ज्यादा आपसे सवाल नहीं पूछे जाते, ठीक है ना। ये आपको नोट्स दे दूँगा, आप पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिएगा। तो इस माध्यम से देखो एमएसपी जारी किया जाता है, कितनी फसलों के लिए जारी किया जाता है आप सभी पढ़े ही होंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो बताइए कितनी फसलों के लिए एमएसपी जारी किया जाएगा? एनीवन?
कितने फसलों के लिए एमएसपी जारी किया जाता है बताइएगा, उसके बाद हम लोग सार्वजनिक वितरण प्रणाली की बात करने वाले हैं। एमएसपी कितनी फसलों के लिए जारी किया जाएगा? ठीक है, सही है ना? कहीं कहीं किताबों में आपको बाईस भी मिल सकता है, लेकिन तेईस ही है ये। हाँ, वही मैंने बोला ना, कहीं कहीं बाईस भी आपको मिल सकता है, कहीं कहीं क्या है ना, गन्ने के लिए वो अलग से उसको रखते हैं, तो बाईस और तेईस दोनों चीजें आपको किताबों में मिल सकती हैं। दोनों उत्तर याद रखिएगा और परीक्षा में जैसा आपका ऑप्शन आए उस हिसाब से आप टिक कर दीजिएगा। वैसे क्वेश्चन इतने भी गलत नहीं बनेंगे, ठीक है ना। तो 22 और प्लस एक वही शुगर केन यानी गन्ने के लिए लाभकारी मूल्य। ओके, तो ये आपका एमएसपी हो गया। 23 फसल आप बोलो, 22 बोलो, दोनों चलेगा। 22 प्लस वन कर दो। ओके, कुछ लोग जो है गन्ने को भी एमएसपी के तहत ही काउंट करते हैं तो 23 हो जाती है, नहीं तो 22 और एक जो है गन्ने के लिए लाभकारी मूल्य। तो ये एमएसपी। अब सार्वजनिक वितरण प्रणाली की बात करते हैं थोड़ा बहुत। सार्वजनिक वितरण प्रणाली उद्देश्य क्या है? उद्देश्य ये है सार्वजनिक वितरण प्रणाली का, इसका उद्देश्य क्या है कि उपभोक्ता के निर्धार उपभोक्ताओं को निर्धारित कीमतों पर उचित मात्रा में विभिन्न उपभोक्ता वस्तुएं वितरित किया जाए, और इस प्रकार से वितरित की जाती हैं कि कहीं ना कहीं आप ये कहोगे कि इससे उपभोक्ताओं को खाद्य सहायता मिल रही है। लाभ क्या होता है? लाभ ये होता है कि जो मूल्य स्तर है खाद्यान्नों का, मूल्यों को नीचे स्तर पर बनाए रखने में सफलता मिलेगी, यानी मूल्य वृद्धि नहीं होने पाएगी। साथ ही साथ जो हमारे देश के कमजोर वर्ग हैं, जिनकी आमदनी कम है, ऐसे लोगों को कम मूल्य पे आवश्यक वस्तुएं उपलब्ध कराई जाती हैं। किसके माध्यम से? पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से, पीडीएस के माध्यम से। कब शुरू हुआ? 1960 के दशक में शुरू हुआ, 1960 के दशक में, ठीक है ना, 1960 के दशक में ये शुरू हुआ। वर्तमान में मैंने ये भी बताया कि कोविड के बाद से आप देख रहे हैं कि लगातार जो है मुफ्त में खाद्यान्न का वितरण किया जा रहा है। रीजन क्या है कि निम्न आय वर्ग वाले जो लोग हैं उनको एक तरीके का सपोर्ट देना, ठीक है ना, तो ये हो गया। ओके, अब यहाँ पे देखो एक बात और समझिएगा, सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो है तो इसमें एक तो सरकार का यह दायित्व होता है कि वह कमी वाले राज्यों की आवश्यकताओं को पूरा करे। ऐसे राज्य जिधर खाद्यान्नों की कमी है तो उसको पूरा करना है, तो सरकार क्या करेगी, केंद्र सरकार, कि ऐसे राज्य जिधर खाद्यान्नों का अतिरेक है यानी जिधर अधिकता है वो लेकर के न्यूनतम यानी जिधर कमी है उधर दे सकती है। या ऐसा हो सकता है कि केंद्र सरकार ने अपने पास जो भंडार में खाद्यान्न इकट्ठा कर रखा है पहले के वर्षों में, उससे क्या करे, इस कमी को पूरा करे। तो ये सारी चीजें जो है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से चलती हैं। और सार्वजनिक वितरण प्रणाली का एक महत्वपूर्ण जो पक्ष है या तरीका आप बोल सकते हो कि उचित मूल्य की दुकानें, आप सभी इसे किस नाम से जानते होंगे, सस्ते आ, सरकारी राशन वगैरह की दुकान के नाम से, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। तो उसके माध्यम से सरकार जो है इधर सपोर्ट देती रहती है। अच्छा, बताते जाइए कि कौन-कौन सा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। सब कुछ इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वही चीजें मैं लेके आऊंगा ना जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहे। थोड़ी बहुत कहानी तो समझनी पड़ेगी, थोड़ी बहुत कहानी के साथ बाकी चीजें इंपॉर्टेंट ही हैं। ठीक, तो ये हो गया आपका सार्वजनिक वितरण प्रणाली में। अब देखो, ये है लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली। लास्ट क्लास में मैंने आप सभी को बताया था इसके बारे में कि लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली कब शुरू हुआ, हुआ था, ये जून 1997। अभी डिटेल में भी ये दोनों पे मैं बात करूंगा, ठीक है ना। तो देखो, सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो चल रही थी उसमें तमाम कमियां देखी गई थी। उसमें कुछ कमियां देखी गई कि गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले जो लोग हैं, जो जनसंख्या है, उनको खाद्यान्न उपलब्ध कराने में वो विफल हो रही थी। दूसरी चीज ये देखा गया कि नगरीय क्षेत्रों में ज्यादा ये अपना कार्य कर रही थी, ग्रामीण क्षेत्रों में कम कर रही थी। तीसरी बात ये देखा गया कि ऐसे राज्य, गरीब राज्य जहां पे ग्रामीण गरीब बहुत ज्यादा हैं, वहां पे ये कोई राहत नहीं पहुंचा पा रही थी। तो भारतीय खाद्य निगम द्वारा उचित कीमत की जो दुकानें हैं उनको जो उपलब्ध कराए गए खाद्यान्न हैं उनको खुले बाजार में बेचा जा रहा था, या इनके माध्यम से जो उपलब्ध कराए जाते हैं अनाज वे घटिया क्वालिटी के थे। तो इन सब प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी कि टीडीपीएस, टीपीडीएस बोले या टीडीपीएस बोलो, टारगेटेड, ठीक है ना, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ये शुरू किया गया जून उन्नीस सौ सत्तानवे में इन सभी कमियों को दूर करने के लिए, ठीक है ना, इन सभी कमियों को दूर। और जब ये शुरू किया गया तो उस टाइम क्या था कि प्रत्येक परिवार को 10 किलोग्राम खाद्यान्न कम से कम मूल्य पे प्राप्त करने का हक दिया गया। बाद में फिर क्या, बाद में इसमें और भी सुधार किए गए। अब चलो आगे हम लोग देखते हैं। एक कमेटी बनी, सार्वजनिक वितरण प्रणाली और वाधवा कमेटी, ठीक है ना। देखो, सर्वोच्च न्यायालय में एक मामला गया और वो मामला यही था कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली में, उसकी कार्यप्रणाली में कुछ कमियां चल रही हैं। तो उसकी समीक्षा के लिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, डीपी वाधवा, डीपी वाधवा की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित कर दिया और इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट अप्रैल 2010 में सौंपी। इस रिपोर्ट में कमेटी ने बहुत ही अचंभित कर देने वाली बातें बताई।
ठीक है ना? और इस कमेटी ने ये बोला कि जिन्होंने थोड़ा भी जो है इसको करीब से देखा है सार्वजनिक वितरण प्रणाली को, तो इन्होंने बोला कि ये सबसे अधिक भ्रष्ट प्रणाली है, सबसे अधिक भ्रष्ट संस्था है। कमेटी ने यह देखा कि खाद्यान्नों की बड़े पैमाने पे कालाबाजारी हो रही है, गरीबों तक पहुँच नहीं रहे हैं, ठीक है ना? तो ये सब रिकमेंडेशन दिए वाधवा कमेटी ने और आप देख रहे होंगे उसके बाद सरकार एक्शन में आती है, उसके बाद सरकार एक्शन में आती है। और अब की स्थिति ये है, अब की स्थिति ये है कि अब तो फिंगर वाला सिस्टम चल रहा है, वेरिफिकेशन वाला, थंब वेरिफिकेशन वाला सिस्टम चल रहा है कि जिनका उधर जो है वो रहेगा रजिस्ट्रेशन, वो जाएँगे वेरिफिकेशन कराएँगे तभी उनको खाद्यान्न मिलेगा। ये चीजें आने से ना, ये चीजें आने से बहुत हद तक कालाबाजारी पे नियंत्रण पा लिया गया है। तो वाधवा कमेटी ने जो सुझाव दिया था उन सुझावों पे सरकार ने बहुत ही गहराई से विचार किया था, बहुत ही गहराई से विचार किया था और लगातार प्रयास है सरकार का कि जो भी देखो सरकार की योजनाएँ शुरू की जा रही हैं गरीबों के लिए, उनके अच्छे के लिए, उनके भले के लिए, उनको जो है कैसे जो है उन तक पहुँचाया जाए, जिसके लिए है उसी को उसका लाभ मिले। आप लोगों ने इसके बारे में भी कहीं पढ़ा होगा, one nation one ration card योजना, ठीक है ना। इसमें क्या सरकार ने एक शुरुआत किया। अभी आप सभी को ये पता है ना कि अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग राशन कार्ड, लेकिन सरकार ने एक शुरुआत किया। सरकार ये चाह रही है कि एक राष्ट्र और एक राशन कार्ड, एक ही राशन कार्ड बने जो कि आप किसी भी स्टेट में लेके जाओ और वहाँ पे वैलिड रहे। जैसे कि उत्तर प्रदेश में कोई रहने वाला है, उसका राशन कार्ड उत्तर प्रदेश का है क्योंकि वो उत्तर प्रदेश का मूल निवासी है, लेकिन मान लीजिए वो महाराष्ट्र में जाके नौकरी कर रहा है, ठीक है, सपोज that कि वो अकेला आदमी है, ठीक है ना, उसके घर में मान लो कोई और नहीं है, तो अगर वो महाराष्ट्र में जाके नौकरी कर रहा है तो जो इसको खाद्यान्न उत्तर प्रदेश में राशन कार्ड के माध्यम से मिलना चाहिए, महाराष्ट्र में तो वो मिलेगा नहीं। लेकिन अगर सरकार ऐसा हर जगह बना दे रही है सिस्टम कि एक देश एक राशन कार्ड, यानी उत्तर प्रदेश का रहने वाला व्यक्ति अगर महाराष्ट्र में जाकर के रह रहा है तो उस राशन कार्ड के माध्यम से वो महाराष्ट्र से भी खाद्यान्न ले सकता है। ये है one race, one nation one ration card, ठीक है ना। तो इसका बहुत बड़ा फायदा जो है मिलेगा, ठीक है ना। अब इसमें देखो शुरुआत में कुछ राज्यों को लेकर के ये शुरू किया गया, अभी हर जगह ये लागू नहीं है। इसमें शुरुआत में की गई जिसमें आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटक, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, केरल, तेलंगाना, इनको लेकर के जो है शुरू किया गया, इनको लेकर के शुरू किया गया और अभी पूरी तरीके से लागू नहीं हो पाया।
अगली चीज हम लोग देखेंगे अब भारतीय खाद्य निगम के बारे में, एफसीआई के बारे में। स्थापना कब की गई? 1965 में की गई, ठीक है ना। क्यों की गई थी ये मैंने शुरुआत में ही अभी आपको बताया था कि देश में हमारे खाद्यान्न का एक बहुत बड़ा संकट चल रहा था, गेहूं का अभाव चल रहा था। इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए भारतीय खाद्य निगम की स्थापना की गई थी और 1965 में ही कृषि लागत और मूल्य आयोग की भी स्थापना या गठन किया गया। इसका उद्देश्य क्या है, इसका कार्य क्या है? खाद्यान्न और अन्य खाद्य पदार्थों की खरीद, भंडारण, ट्रांसपोर्टेशन, डिस्ट्रीब्यूशन और बिक्री करना, ये भारतीय खाद्य निगम का मुख्य कार्य है, ठीक है ना। ये भारतीय खाद्य निगम का मुख्य कार्य है। हाँ बिल्कुल, one nation one ration card Covid के टाइम शुरू किया गया। उद्देश्य में क्या? किसानों को लाभकारी मूल्य प्रदान करना, ठीक है ना। देखो अब उद्देश्य वगैरह नॉर्मल चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्या कि खाद्यान्नों के कार्यात्मक बफर स्टॉक यानी बफर स्टॉक बनाना जिससे खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो सके। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से संपूर्ण देश में खाद्यान्न का वितरण करना, ये चीजें जो है एफसीआई के उद्देश्य होते हैं, ठीक है ना। केंद्र सरकार क्या करती है? एफसीआई और राज्य एजेंसियों के माध्यम से गेहूँ, धान और मोटे अनाज की खरीद के लिए समर्थन मूल्य का निर्धारण करेगी, ठीक है। फिर खरीद वगैरह की जाएगी, ओके, और खरीद करके इसका बफर स्टॉक जो है वो बना लिया जाएगा, ओके। हाँ, उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में एक योजना शुरू की गई थी, विकेंद्रीकृत खरीद योजना, और इसके तहत खाद्यान्नों की खरीद और वितरण का कार्य स्वयं राज्य सरकारों के द्वारा किया जाता है। तो ये भी आप लोग थोड़ा सा देख लेना एफसीआई में। बाकी चलो ठीक है, एफसीआई में कोई खास चीज नहीं है। और एफसीआई जो अनाज खरीदेगी तो खरीदे गए अनाज के माध्यम से वो टीडीपीएस की आवश्यकताओं को पूरा करती है, मतलब टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है उसकी आवश्यकताओं को पूरा करेगी। और फिर क्या होगा, समाज के जो आर्थिक रूप से कमजोर लोग हैं उनको सरकार क्या करती है, एक मिनिमम यानी न्यूनतम मूल्य पे खाद्यान्न उपलब्ध कराती है। और पिछले 2-3 साल से तो आप देख रहे हैं कि लिमिट तक मुफ्त में अनाज मिल रहा है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत। तो ये चीजें चलो इधर हो गई। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के बारे में मैंने आपसे चर्चा कर ही दिया कि 1960 के दशक में शुरुआत इसकी हुई थी, ठीक है ना। बाकी ये चीजें चलती रही, ओके। हाँ, अब अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग चीजें मिलती हैं, जैसे कि नॉर्मली क्या-क्या मिलता है, गेहूँ, चावल, चीनी, केरोसिन, ये चीजें मिलती हैं। कहीं-कहीं कुछ और भी चीजें मिल सकती हैं, जैसे कि कहीं दाल मिल जाए, खाद्य तेल मिल जाए, आयोडीन युक्त नमक मिल जाए, मसाला मिल जाए, बहुत सारी चीजें भी अलग-अलग राज्य में अलग-अलग हिसाब से मिलती हैं। फिर क्या हो गया, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो गया, ठीक है ना। तो पीडीएस में जो कमियाँ देखी गई थी उसके बाद ये शुरू किया गया था उन्नीस सौ में, ये मैंने आप सभी को बता ही दिया है। ओके, ये चीजें ठीक है। उसके बाद फिर देखो, उसके बाद जो मेन चीज है वो ये है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। कैसे जो है, कैसे लोगों के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो पाए, इसके लिए इसकी शुरुआत की गई। किसकी? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम की, ठीक है ना, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम की इसके तहत शुरुआत की गई। चलो, तो इसमें क्या, इसमें लोगों को एक सुरक्षा देने का प्रदान किया गया, कानूनी सुरक्षा, यानी लोगों को खाद्य और पोषण सुरक्षा सुनिश्चित किया जाए, ऐसा इस अधिनियम के माध्यम से बताया गया। इसका जो प्रमुख बल रहा वो गरीबों पे रहा, महिलाओं पे, बच्चों की आवश्यकताओं, इन सब पे राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम का मेन क्या है, फोकस है, ठीक है ना। और इसके यानी इस अधिनियम में शिकायत निवारण तंत्र की भी व्यवस्था की गई है, यानी अगर कहीं पे इसमें खामियां पाई जाती हैं तो उसके खिलाफ जो है शिकायत भी की जा सकती है। यहाँ पे इस अधिनियम के अंतर्गत गरीबों को दो रुपए प्रति किलो गेहूं और तीन रुपए प्रति किलो चावल देने की व्यवस्था की गई है, ठीक है ना। और ऐसी व्यवस्था की गई कि सबको हर हाल में मिले, ठीक है ना, सबको हर हाल में ये मिले। ओके, हाँ, एक चीज और, इस अधिनियम के तहत समाज के अति निर्धन वर्ग, अति निर्धन वर्ग के प्रत्येक परिवार को प्रत्येक माह अंत्योदय अन्न योजना में सब्सिडी दरों पे, यानी तीन रुपए, दो रुपए, एक रुपए प्रति किलो की दर से चावल, गेहूं और मोटा अनाज मिल रहा है। ठीक, तो ये हो गया राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा। अब एक चीज और देखना, एफसीआई के पुनर्गठन हेतु एक समिति बनाई गई थी, ठीक है। एफसीआई में कुछ कमी वगैरह या जो भी सुधार वगैरह की जरूरत महसूस हुई, उसके लिए शांता कुमार की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई। इस कमेटी ने क्या सुझाव दिया? इन्होंने सुझाव दिया कि एफसीआई को गेहूं, धान और चावल संबंधी सभी खरीद कार्यों को उन राज्यों को सौंप देना चाहिए जिन्होंने इस संबंध में पर्याप्त अनुभव प्राप्त कर लिया है और खरीद के लिए उपयुक्त इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण कर लिया है। फिर उन्होंने कुछ राज्यों का भी सुझाव दिया, जैसे आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पंजाब। ये बात शांता कुमार की कमेटी ने सुझाव दिया था। आगे इन्होंने क्या बताया था कि एफसीआई ऐसे राज्यों से या ऐसे राज्य की सरकारों से केवल अधिशेष अधिशेष स्वीकार करे और इस अधिशेष को अभावग्रस्त राज्यों को प्रदान करे। ये बातें शांता कुमार ने बोली थी। अब देखो आप direct benefit transfer DBT, DBT क्या है? डीबीटी क्या है? Direct benefit transfer. इसके माध्यम से क्या होता है, ये एक ऐसा बेहतरीन माध्यम है। अच्छा, इसमें आपने एक चीज तो पढ़ा ही होगा, सुना ही होगा, जैम, जैम क्या? जैम का मतलब जनधन, आधार, मोबाइल, काफी महत्वपूर्ण है ये, ठीक है, जैम तो। और ये डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, ये दोनों चीजें मिल करके ना काफी सारे कार्य, मतलब काफी काम बहुत बढ़िया चल रहा है, ठीक है ना। भ्रष्टाचार पे क्या, भ्रष्टाचार पे अंकुश लग रहा है, भ्रष्टाचार में कमी देखने को मिल रही है। तो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर क्या है? इस योजना के माध्यम से क्या किया जा रहा है कि जिनको सरकार लाभ देना चाहती है डायरेक्ट उनको लाभ दे रही है, ठीक है ना, डायरेक्ट लाभ दे रही है। यहाँ पे कोई भी बिचौलिया नहीं रहेगा, ये डायरेक्ट सरकार और लाभार्थियों के बीच चलेगा, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। बहुत सारी ऐसी योजनाएँ हैं जिनके तहत सरकार अगर गरीबों को कुछ भी देना चाहती है तो डायरेक्ट वो जिसको देना है उसके खाते में देगी। और ये कैसे किया जाएगा, इसमें आजकल तो मैंने बोला ना जैम, जनधन, आधार, मोबाइल नंबर, तीन चीजें, यानी आधार, मोबाइल और जनधन अकाउंट। खैर इसमें और भी ज्यादा सबसे महत्वपूर्ण क्या है, आधार और मोबाइल। तो इनके माध्यम से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर सरकार करेगी और इससे भ्रष्टाचार कहीं ना कहीं कम हो रहा है। अच्छा, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 ये बनाया गया किस लिए? Right to food to the population of India, ठीक है ना। और ये कितने आबादी को कवर कर रहा है? लगभग 50% शहरी लोगों को और 75% ग्रामीण लोगों को ये कवर कर रहा है। किसके माध्यम से? टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से। तो ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है ना। चलो, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 10 सितंबर 2013 को यह अधिसूचित किया गया राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम। और इसमें मैंने बोला कि 75% जो है ग्रामीण आबादी है और 50% शहरी आबादी है। जो भी पात्र व्यक्ति रहेंगे, तीन रुपए प्रति किलो की दर से उनको चावल, दो रुपए प्रति किलो की दर से गेहूँ और एक रुपए प्रति किलो की दर से उनको क्या मोटे अनाज उपलब्ध कराने का क्या प्रावधान है इस तहत, ठीक है ना, इस तहत। और जो अंत्योदय अन्न योजना वाले लोग हैं उनमें क्या होता है कि सबसे निर्धनों में भी निर्धन लोग शामिल होते हैं, तो उनको 35 किलोग्राम खाद्यान्न प्रति परिवार प्रति माह उपलब्ध कराया जाएगा इसके तहत, ठीक है ना। और इसमें महिलाओं और बच्चों के लिए पोषण पे भी, पोषण सहायता पे भी ध्यान दिया गया और भी तमाम चीजें की गई हैं, तो इसको आप देख लेना। अब थोड़ा सा देख लेते हैं भारत में कृषि वित्त के बारे में, ठीक है ना। भारत में कृषि वित्त, कृषि वित्त जब आप पढ़ते हो तो इसमें देखो दो तरीके आप पढ़ते हो, एक तो संगठित क्षेत्र होता है, दूसरा असंगठित क्षेत्र होता है, यानी एक संस्थागत हो जाएगा, दूसरा गैर संस्थागत हो जाएगा। संस्थागत में क्या होगा, संस्थागत में तो देखो जो भी संस्थाएँ हैं जैसे कि व्यापारिक बैंक हो गया, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हो गया, वो सारी चीजें चलेंगी। गैर संस्थागत में क्या, जो कमीशन एजेंट हो गए, जमींदार हो गए, महाजन हो गए, वो चीजें चलेंगी। तो मेन अभी आजकल कौन चल रहा है? मेन चल रहा है देखो जो संस्थागत स्रोत हैं। इसमें आप जैसे क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की बात करोगे तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक 1975 में स्थापित किया गया था। बैंकिंग में मैंने आप लोगों को पढ़ाया है। शुरुआत में पाँच क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक खोले गए, बाद में इनकी संख्या बढ़ती गई बढ़ती गई और आज के टाइम में तो खैर काफी कम है। ये चीजें मैंने आपको पढ़ाई। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा आप देख लो नाबार्ड के बारे में। नाबार्ड क्या है? 1982 में इसकी स्थापना की जाती है ग्रामीण क्षेत्र में साख साधन को उपलब्ध करवाने के लिए। ये आरबीआई के तहत कार्य करता है, ठीक है ना, आरबीआई के तहत ये कार्य करता है और दीर्घकालीन साख आवश्यकताओं को, अच्छा नहीं नहीं हाँ सुनो, आरबीआई के तहत ये कार्य करेगा, ठीक है ना, और इसका मुख्य कार्य क्या है? ग्रामीण क्षेत्र की साख जरूरतों को पूरा करना। और क्या हो जाएगा इसका मुख्य कार्य? इससे कृषि साख विभाग में सहकारी क्षेत्र की कार्यप्रणाली को भी देखने का अधिकार इसमें देखने को मिलता है। और इसके माध्यम से देखो ऋण वगैरह जो दिए जाते हैं तो राज्य सहकारी बैंकों को अल्पकाल के लिए फसल ऋण, फसलों का बाजारीकरण। अच्छा एक चीज और समझिएगा, नाबार्ड डायरेक्ट कोई ऋण नहीं देता है, ये मीडिएटर का कार्य करता है, ठीक है ना। तो तीन तरीके के देखो ऋण ये देगा, एक अल्पकाल के लिए देगा, मध्यकाल के लिए देगा और दीर्घकाल के लिए देगा। तीन तरीके से ये ऋण उपलब्ध कराने का कार्य करता है। और भी जैसे कृषि क्षेत्र में शोध और विकास के लिए भी ये प्रबंध करता है, तमाम प्रोजेक्ट वगैरह नाबार्ड के चलते रहते हैं, ठीक है। अगली चीज आपको इधर क्या देखना है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना 24 फरवरी 2019 को लघु और सीमांत किसानों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से ये शुरू की गई। इसमें क्या होता है, प्रत्येक वर्ष पात्र किसान को 6000 रुपए प्रत्यक्ष आय सहायता, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर उपलब्ध होता है। ये दो दो हजार करके तीन किस्तें मिलती हैं एक साल में, ठीक है ना। तो शुरुआत में तो इसमें क्या रखा गया था कि केवल लघु और सीमांत किसान जो कि दो हेक्टेयर से कम जोत वाले थे, लेकिन 31 मई 2019 को कैबिनेट के द्वारा कैबिनेट के द्वारा देश के सभी किसानों के लिए इसको लागू कर दिया गया कि हमारे देश में जितने किसान हैं सबको अब पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ मिलेगा। अब इसके उद्देश्य क्या है? उद्देश्य कुछ खास नहीं है। उद्देश्य तो अगर आप अप्रत्यक्ष में देखोगे तो वोट बैंक है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है ना। और भी तमाम जो तरीके सरकार अपनाती रहती है कि कैसे किसानों की स्थिति को सुधारा जाए, जैसे न्यूनतम समर्थन मूल्य की बात हो ही गई है, है ना। प्रधानमंत्री अन्नदाता आय अभियान की शुरुआत की गई, प्रधानमंत्री बीमा योजना, फसल बीमा योजना, ये चीजें जो है सब चल रही हैं। एक है प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
ठीक है ना। तो ये किसानों के लिए पेंशन योजना है और इसमें क्या, ये स्वैच्छिक और योगदान आधारित है। पति और पत्नी दोनों ही इस योजना का अलग अलग लाभ उठा सकते हैं। केंद्र सरकार के द्वारा वित्त पोषित है। 18 से 40 वर्ष की आयु वर्ग के किसान इसका लाभ उठा सकते हैं। 60 साल की जब उम्र पूरी हो जाएगी तो किसानों को प्रति माह कितना मिलेगा, तीन हजार रुपए पेंशन मिलेगा। ठीक है ना। किसानों को यहाँ पे पचपन रुपए से लेकर के दो सौ रुपए प्रति माह का योगदान देना होगा। अब ये कैसे होगा, वो आयु के आधार पे डिसाइड किया जाएगा कि पचपन देना है कि दो सौ देना है। और जितना किसान जमा करेगा ना, उतना केंद्र सरकार भी अकाउंट में जमा करेगी, फिर जाकर के ये तीन हजार रुपए महीने मिलेगा। ठीक है ना। तो इस योजना, अच्छा जो पीएम किसान योजना के तहत जो मिलता है, अगर कोई किसान चाहे तो डायरेक्ट उस धनराशि को क्या कर सकता है, इस पेंशन वाले में एडजस्ट करवा सकता है। अब एक चीज और आप लोग देख लो, अंत्योदय अन्न योजना, ठीक है ना, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत अंत्योदय अन्न योजना को लागू करने के लिए इसका उद्देश्य क्या था कि जो गरीबी रेखा से नीचे, यानी जो गरीबों में भी और गरीब है ना, उनके, उनको सुरक्षा कवच देना, ठीक है ना, उनको। तो ये कब शुरू किया गया, दिसंबर 2000 में। और इसका लक्ष्य क्या था, इसका लक्ष्य था एक करोड़ निर्धनतम परिवारों के लिए, एक करोड़ निर्धनतम परिवारों के लिए अंत्योदय अन्न योजना। इसमें क्या था, इसमें यह था कि एक करोड़ निर्धनतम परिवारों की पहचान करना है और उन्हें दो रुपए प्रति किलोग्राम पे गेहूँ, तीन रुपए प्रति किलोग्राम पे चावल की अत्यधिक सहायता प्राप्त दरों पे खाद्यान्न प्रदान करने का उद्देश्य बनाया गया। ठीक है ना। प्रारंभिक में ये 25 किलोग्राम प्रति परिवार प्रति माह था, बाद में उसे 1 अप्रैल 2002 से बढ़ा करके 35 किलोग्राम प्रति परिवार प्रति माह कर दिया गया। तो इतनी बातें मैंने आप सभी के साथ आज की क्लास में चर्चा किया। अब आप लोग बताइए, यहाँ तक में जितनी बातें मैंने आप सभी के साथ चर्चा किया इसमें सब कुछ ठीक है ना? वैसे मैक्सिमम लोग आप पहले से ही जानते रहे होंगे। देखो, Indian Economy कठिन नहीं है। Indian Economy में क्या है, काफी चीजें बिखरी हुई होती हैं, तो इस बिखरी हुई चीज को या इस बिखराव को कैसे जो है आप समेट पाएँगे वो मैटर करता है। ठीक है ना। बिखरी हुई चीजों को आपको समेटना है। Indian Economy अपने आप में बहुत बड़ा है, जितना आप पढ़ पाए उतना बेहतर रहेगा। ओके, इसमें भी जैसे जितनी बातें की, अभी बहुत सारी जो है, बहुत सारी पॉलिसीज अभी बाकी हैं, उन पॉलिसीज को भी मैं अगले क्लास में आपको कराऊँगा, कराता रहूँगा ऐसे। और जिनको नोट्स चाहिए नोट्स भी दे दूँगा, ठीक है ना। ओके, हाँ वही बात है, फैक्ट बेस्ड है। अच्छा अभी तो ये चलो मेन देखो एग्रीकल्चर में जो परंपरागत चीजें थी, नहीं बैंकिंग अभी खत्म नहीं हुआ है, बैंकिंग में अभी एक क्लास आपका दूँगा मैं, उसमें लेटेस्ट चीजें रहेंगी। बैंकिंग में अभी बहुत सारी लेटेस्ट चीजें पढ़ानी है, तो एक आप कह सकते हो ना बैंकिंग में ट्रेडिशनल पार्ट आपका हो गया है, लेकिन लेटेस्ट वाली चीजें अभी आपकी बाकी हैं, तो वो अभी होगी आपकी, ठीक है ना। हाँ अभी इसमें भी जैसे मैंने ये तो पढ़ा दिया, अभी बहुत सारी ऐसी योजनाएँ बाकी हैं जो कृषि क्षेत्र से रिलेटेड हैं, तो इसको आप कह सकते हो ये ट्रेडिशनल पार्ट हुआ। Indian Economy में देखो हमेशा से दो पार्ट देखने को मिलेंगे, एक ट्रेडिशनल पार्ट दिखेगा आपको जो अभी मैंने पुरानी चीजों की चर्चा किया, और एक लेटेस्ट चीजें दिखेंगी। तो सवाल तो देखो दोनों जगह से आते हैं, टीडीपीएस से भी सवाल आता है, एफसीआई से भी आता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य से भी आता है, सवाल हर जगह से आते हैं, इसलिए पढ़ना है सब कुछ, ठीक है ना। तो चलो फिर इसी के साथ इस क्लास को हम लोग करते हैं कंप्लीट। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जितनी चीज मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसको आप जरूर पढ़ते जाएँ, साथ में अपने से भी पढ़ते रहें। जब दोनों चीजें मिलेंगी तो आपकी सफलता जो है वो बिल्कुल ही श्योर रहेगी, ठीक है ना। सो आज की क्लास में मैं तो करा ही रहा हूं, हाँ पढ़ने का तो कोई लिमिट नहीं, देखो बहुत पढ़ना पड़ता है, ठीक है ना, पढ़ने की कोई लिमिट नहीं, बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, तो पढ़ते रहिए, लगातार पढ़ते रहिए, ठीक है ना। चलो फिर आज की क्लास में यहीं तक बात करते हैं, आज की क्लास को यहीं पे कंप्लीट करते हैं।